नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है navin kumar। मोदी जी तो पारदर्शिता की बात करते हैं ना, न खाऊंगा न खाने दूंगा नारा लगाते हैं, और टीवी चैनल वाले ईडी के एक छापे पर पता नहीं क्या-क्या करने लगते हैं। लेकिन सच यह है कि मोदी और उनकी पार्टी गले तक खाकर बैठी हुई है और इससे भी ज्यादा दबाकर बैठी हुई है। जनता पूछ रही है आज कहां गया मोदी का नारा? आखिर क्यों भाजपा जो हजारों करोड़ रुपया गले तक खाकर और भाजपा दफ्तर की हर ईंट हर दीवार में दबाकर बैठी है, उसका हिसाब देने की बारी आई तो मोदी का सारा सिस्टम हिल गया। निर्मला सीतारमन की सांस अटक गई, भाजपा की हालत खराब हो गई। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया ने कहा है कि चुनाव से पहले हिसाब देने की स्थिति नहीं है हमारी। आपको पता है मोदी जी और उनकी पार्टी यानी भारतीय जनता पार्टी कितना खाकर और कितना दबाकर बैठी हुई है, पूरे साढ़े छह हजार करोड़ रुपया, इससे भी ज्यादा, और मोदी जी इसका हिसाब देने को तैयार नहीं है। तो सवाल है कि आखिर धन्ना सेठों का चेहरा और नाम उजागर करने से भाग क्यों रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया? आखिर इससे किसकी पोल खुलने वाली है? अगर यह पता चल जाता है कि भारतीय जनता पार्टी का आलीशान दफ्तर किसके पैसे से खड़ा हुआ है, अगर यह पता चल जाता है कि नरेंद्र मोदी किसके पैसे से चुनाव में हवा में उड़ते रहे हैं, अगर यह पता चल जाता है कि नरेंद्र मोदी और भाजपा को 6,566 करोड़ रुपया किन अरबपतियों खरबपतियों ने खिलाया, तो किसको दिक्कत हो सकती है? किसकी सांस अटकी हुई है भाजपा की चंदाखोरी की पोल खुलने से? किसकी सांस अटकी हुई है इस हिसाब के मिलने से कि नरेंद्र मोदी का चेहरा किन खरबपतियों के चंदे से इतना गुलाबी है? किसकी सांस अटकी हुई है इस पर्दाफाश से कि नरेंद्र मोदी मॉडल की तरह जो दिन में पांच-पांच बार साफा, पगड़ी, कुर्ता पाजामा, अचकन, टोपी, शॉल, चादर बदलते हैं, उसका खर्चा कहां से आता है? बताइए, है किसी को दिक्कत? मुझे तो नहीं है और आपको भी नहीं होगी। लेकिन इलेक्टोरल बॉन्ड बेचने वाले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को है। उसका कहना है कि थोड़ी बहुत दिक्कत नहीं है, बहुत दिक्कत है। उसने सुप्रीम कोर्ट में सील ठप्पे के साथ बताया है कि मिलॉर्ड, आपने जो हुक्म दिया था कि 6 मार्च तक हजारों करोड़ की बंदरबांट करने वाले अरबपतियों खरबपतियों के नाम उजागर करो, वो हमसे अभी नहीं हो पाएगा, अभी और टाइम चाहिए, कम से कम 30 जून तक तो चाहिए चाहिए। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि लोकसभा चुनाव तक भाजपा की चंदाखोरी का हिसाब देने से भाग रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। वैसे चंदा तो सबको मिला है, लेकिन सबको मिला है मूंगफली के बराबर, और भाजपा को मिली है काजू किशमिश मेवे से भरी हलवे की पूरी पारात। चलिए इसको समझते हैं कि मोदी जी खाने और दबाने का हिसाब क्यों नहीं देना चाहते। आपको याद हो तो सुप्रीम कोर्ट ने 15 फरवरी को इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम को असंवैधानिक, अनकॉन्स्टिट्यूशनल घोषित कर दिया था। आपको बता दें कि चादर के नीचे से चंदा लेने और चंदा लेने के बाद तहखाने में दबाने की यह स्कीम साक्षात मोदी जी ही लेकर आए थे और दबाकर खाने का सीक्रेट सिस्टम खड़ा करने के लिए मोदी जी ने देश के तीन तीन कानून बदल डाले थे। भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम, आयकर अधिनियम और जनप्रतिनिधित्व अधिनियम। जब ये आया था तभी से prashantbhushan, अंजलि भारद्वाज और ऐसे तमाम लोग कह रहे थे कि यह भ्रष्टाचार का भयानक सिस्टम बनाया गया है। इसके कुछ दिनों के बाद ही कोर्ट में इसको चुनौती दी गई थी, कई लोगों ने दी। सुप्रीम कोर्ट ने अब उन्हीं आपत्तियों पर मुहर लगाते हुए मोदी की सीक्रेट चंदाखोरी स्कीम को जनता के साथ बेईमानी, फरेब और धोखा करार देते हुए इलेक्टोरल बॉन्ड जारी करने वाले इकलौते bank State Bank of India को निर्देश दिया था कि वो छह साल से चल रही इस स्कीम के तहत डोनेशन देने वाले सारे लोगों, कंपनियों, संस्थानों, समूहों के नामों की जानकारी चुनाव आयोग को 6 मार्च तक मुहैया कराए और चुनाव आयोग पूरा चिट्ठा जनता के बीच रखेगा। अब स्टेट बैंक की होशियारी देखिए, और स्टेट बैंक किसको बचाने के लिए, किसके कहने पर यह होशियारी कर रहा है, यह बताने की जरूरत नहीं है, आप समझते होंगे। जैसा कि आपको बताया, स्टेट बैंक को 6 मार्च से पहले यह काम कर लेना था, लेकिन उसने अनिवार्य समय सीमा की आखिरी तारीख यानी 6 मार्च से ठीक एक दिन पहले कोर्ट में एक आवेदन दाखिल करके कहा कि मिलॉर्ड, आपने बड़ा मुश्किल काम दे दिया है, इतनी जल्दी कैसे होगा? हमने बेनामी चंदाखोरी के खेल के टॉप सीक्रेट दस्तावेज को 7 तहों के नीचे दबाकर रखा हुआ है, इसको सामने लाने के लिए तो 4-5 महीने का टाइम चाहिए ही चाहिए। स्टेट बैंक के वकील संजय कपूर ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल आवेदन में जो लिखा है उसको सुनने के बाद आपको वो सारे बहाने याद आ जाएंगे जो 5 साल के बच्चे स्कूल न जाने के लिए बनाते हैं। मसलन पेट में दर्द, चक्कर आना, बुखार जैसा महसूस होना, उल्टी दस्त वगैरह वगैरह। स्टेट बैंक के वकील ने लिखा, यह सुनिश्चित करने के लिए किए गए कड़े उपायों के कारण कि दानदाताओं की पहचान गुमनाम रखी जाए, चुनावी बॉन्ड की डिकोडिंग और दानकर्ता का दान से मिलान करना एक जटिल प्रक्रिया होगी। शाखाओं में की गई खरीद का विवरण किसी एक स्थान पर केंद्रीय रूप में नहीं रखा जाता, दो अलग-अलग साइलो में दर्ज किया जाता था। साइलो समझते हैं, किसान वाला साइलो।
ऐसा इसलिए किया गया ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि दानदाताओं की गुमनामी सुरक्षित रहे। क्या अद्भुत चुटकुला है। मोदी जी करोड़ों लोगों को दो दो हजार की रेवड़ी एक क्लिक पर बांट देते हैं, लेकिन दो चार हजार लोगों के नाम बताने में स्टेट बैंक बोल रहा है कि हमसे नहीं हो पाएगा। क्यों नहीं हो पाएगा? क्योंकि लोकसभा के चुनाव से पहले पता चल गया कि मोदी न केवल दबाकर खाते हैं बल्कि खाकर दबाते भी हैं, तो लेने के देने पड़ सकते हैं। अब आइए जरा यह भी समझ लीजिए कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की पेट में मरोड़ क्यों उठी। मोदी जी की लाई हुई दबाकर खाने और खाकर दबाने की इस सीक्रेट चंदाखोरी स्कीम की छह साल की रिपोर्ट से पता चला है कि bjp का पेट भरा ही हुआ नहीं है, फटा जा रहा है चंदा खाकर। छह साल में उसे छह हजार पांच सौ छियासठ करोड़ का सीक्रेट चंदा मिला है। इसके बाद नंबर आता है congress का, लेकिन भाजपा के सामने चवन्नी भी नहीं। छह हजार पांच सौ छियासठ करोड़ के मुकाबले केवल एक हजार एक सौ तेईस करोड़ congress को मिले। तीसरे नंबर पर mamatabanerjee की तृणमूल congress एक हजार बानवे करोड़, चौथे नंबर पर बीजू जनता दल सात सौ चौहत्तर करोड़, इसके बाद डीएमके को छह सौ पंद्रह करोड़, kcr की भारत राष्ट्र समिति को तीन सौ तिरासी करोड़, वाईएसआर congress को तीन सौ बयासी करोड़, तेलुगु देशम पार्टी को एक सौ छियालीस करोड़, शिवसेना को एक सौ एक करोड़ और aamaadmiparty को चौरानवे करोड़ रुपए मिले इलेक्टोरल बॉन्ड से। आपको हैरानी होगी यह जानकर कि सीपीएम इकलौती ऐसी राष्ट्रीय पार्टी है जो चुनावी बॉन्ड के जरिए चंदा स्वीकार ही नहीं करती। लेकिन कहानी क्या है? कहानी यह है कि इलेक्टोरल बॉन्ड की सीक्रेट चंदाखोरी के जरिए 40% पैसा अकेले भाजपा खाकर और दबाकर बैठी है। 16,518 करोड़ में से 6,566 करोड़ अकेले भाजपा की जेब में गए और यह आंकड़ा केवल मार्च 2023 तक का है, इधर के एक साल का हिसाब इसमें शामिल ही नहीं है। क्या यह इत्तेफाक है कि 2017 में मोदी जी सीक्रेट चंदा खाने का कानून लेकर आते हैं और इसके अगले साल मोदी जी भाजपा के नए चमकते हुए राष्ट्रीय कार्यालय का उद्घाटन दिल्ली में करते हैं? जरा सोच कर देखिए। अब आखिरी बात, मोदी जी और भाजपा दलील दे सकते हैं कि यह स्टेट बैंक की समस्या है कि वो सीक्रेट चंदाखोरी का पर्दाफाश नहीं कर रही, उसको और टाइम चाहिए। लेकिन मोदी जी तो दूध के धुले हैं ना, भाजपा तो दूध की धुली है ना, वही बता दे कि मोदी जी को हजारों करोड़ के गुलाब जल से नहलाने वाले लोग कौन हैं। मोदी जी को आज के आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी चाहिए कि एक एक पाई का हिसाब देश के सामने रख रहा हूं कि देख लो, ये जो साढ़े छह हजार करोड़ का लिफाफा हमने पकड़ा है वो किन लोगों ने पकड़ाया है। देश थैंक यू मोदी जी बोलने के लिए तैयार बैठा हुआ है भाजपा वालों। चलते चलते बस एक टेबल देख लीजिए। टाइम्स ऑफ इंडिया ने 2022-23 में सीक्रेट चंदा देने वाले राज्यों की लिस्ट बनाई है। इसमें पहले नंबर पर दिल्ली है, जहां मोदी जी रहते हैं और जहां भाजपा का मुख्यालय है। और दूसरे नंबर पर जो राज्य है सीक्रेट चंदा देने वाला, उसका नाम है गुजरात।
अब ये हम नहीं बताएंगे कि मोदी जी जिस खरबपति के जहाज में बैठकर उड़ा करते थे वो किस राज्य का रहने वाला है, और जिस खरबपति ने भरी सभा में मोदी जी की पीठ पर हाथ रख दिया था वो किस राज्य का रहने वाला है। सोचिए सोचिए, ये लोग केवल शाहरुख, सलमान, आमिर को नहीं नचाते हैं, और किसको किसको नचाते हैं ये हम क्या जाने, आप खुद पता लगा लीजिए। क्योंकि स्टेट बैंक वालों ने कहा है कि उसको बहुत पतली वाली पॉटी हो रही है, इसलिए अभी हिसाब देना पॉसिबल नहीं है। लोकसभा चुनाव से पहले उसका पेट ठीक होने की कोई उम्मीद नहीं है। इस वीडियो में इतना ही, लेकिन अगर आपने Article19 India को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो यूट्यूब पेज पर जाइए, सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फेसबुक पर हमारा वीडियो देखते थे, अब हम फेसबुक पर अपना वीडियो नहीं डाल रहे, हमारे पेज को रेस्ट्रिक्ट कर दिया गया, आपको यूट्यूब पर ही आना होगा। हमारे ट्विटर हैंडल को फॉलो कर लीजिए, Article19 अंडरस्कोर India, और मेरा ट्विटर हैंडल नवीन जर्नलिस्ट, आप मुझे भी फॉलो कर सकते हैं। नमस्कार।